हाय दोस्तों, आज का वीडियो है मटर का छोला। देखिए इसको सुबह फूलने दीजिए तो शाम को बनाइए, या शाम को फूलने दीजिए तो सुबह बनाइए, तभी अच्छा होता है। देखिए पूरे धो धा के अच्छा साफ करके, ये सादा टाटा नमक है, इसको डाल के इसको सींचने के लिए देंगे। देखिए ये सोडा है, खाने वाला सोडा, हल्का सा डाल देना है इसको भी। इसमें क्या होता है ना, एकदम अच्छा से गलता है मटर, सिंचता है अच्छा से। देखिए इसको बैठा दिए, कुकर में दो मिनट में बन जाएगी ये, लेकिन कुकर में हम नहीं बनाए क्योंकि इसमें अच्छा टेस्ट आएगा इसलिए। मसाला देखिए, मिर्चा है, प्याज, लहसुन, अदरक, जीरा, गोलकी, यही सब मिर्चा डालना है बस, कोई अलग सा मसाला नहीं चाहिए, नॉर्मल मसाला में ही बन जाएगा ये आसानी तरह से। देखिए ये सींच के एकदम तैयार हो गया है। बहुत ज़ोर हमको लग रहा है ये पंद्रह बीस या पच्चीस मिनट तक सीझने में टाइम लगता है। बैठा दीजिए फ्री टाइम में। देखिए पूरा गल गया है, देखिए कितना अच्छा से दब गया। इसी तरह सिंझा के बनाइएगा, एकदम आसान है, कोई टेंशन नहीं है। होटल जैसा बनेगा, होटल से ज़्यादा टेस्टी लगेगा। देखिए मसाला भी पीस के तैयार कर लिए हैं। देखिए कढ़ाई में बैठा दिए हैं। अब कढ़ाई में देखिए डाल रहे हैं, तेज़पत्ता है ये, धो धा के अच्छा साफ कर लिए हैं इसको भी। पानी है क्या इसलिए आगे डाल दिए, चिड़चिड़ाएगा नहीं, इसमें तेल बाहर नहीं आएगा इसलिए। देखिए प्याज और हरा मिर्च दो तीन काट के फाड़ के डाल दिए हैं, क्योंकि धोया हुआ है ना, तेल डालेंगे तो इसमें क्या होगा, बाहर तेल आने में छींटा लगते हैं, इसीलिए इसको आगे ही डाल दिए। उसके बाद हम ये देखें रिफाइन ऑयल है, ये सरसों तेल नहीं है, रिफाइन ऑयल है। ना इसमें आपको पेट में गैस होगा ना कोई चीज़। इसको अच्छा से फ्राई करना है, फ्राई होने तक इसका इंतज़ार करना है। देखिए बहुत अच्छा रेसिपी है ये, घर में बहुत आसान तरीके से बनेगा, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप वीडियो को शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। मेरे लिए एक मिनट टाइम ज़रूर निकालिएगा। देखिए ये फ्राई भी हो ही गया है। देखिए जो मसाला था उसको डाल दिए फ्राई होने के लिए। देखिए फ्राई हो रहा है, ये भी फ्राई होने ही वाला है, अब फ्राई हो गया। देखिए हल्का सा पानी डाल दिए ताकि मसाला महके नहीं, इसलिए। हल्दी पाउडर, नमक तो ऑलरेडी आगे से डाला हुआ था, हल्दी पाउडर ऊपर से डालना ज़रूरी है।
जो मटर था सिंझा हुआ उसको सारा डाल दिए। देखिए पानी यदि आपको डालना है तो हल्का सा धो के डाल सकते हैं, जो बर्तन में लगे रहते हैं। तुरंत बन के तैयार होगा। देखिए जो सींझने में देरी लगता है। देखिए बन के एकदम रेडी हो गया है, लेकिन इसको देखिए बन गया है ना, अभी भी गैस चालू है, लेकिन इसको बंद कर देंगे और थोड़ा देर बाद इसको निकालेंगे, तब देखिए कितना गाढ़ा लगेगा। होटल जाएंगे नहीं आप छोला भटूरा खाने के लिए, घर में ही छोला और भटूरा बनाएंगे आप। हम आपको निकाल के भी दिखाएंगे कैसा लगा। देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में, हम आपको निकाल के भी दिखा रहे हैं। देखिए वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करने बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, ये रेसिपी कैसा लगा। धन्यवाद।